पोटा राजिस्थान से हैं जहूर मुहम्मद जी स्वागत है आपका अकीम जाब सलाम अलेकुम अदाब जैहिन स्वागत वाले सलाम अकीम जाब मैं यू किराता कैसे अपने गोन किया लेते हैं हमैं जहिन मतलदा वेष्टन व्रूड़ जर्न अस्तिमाल करना पड़ता है तो इसमें बिचार है बहु करेप रहते हैं a किरायसे रहते हैं मतलद क्यार इससीचे के रहते हैं मतलदा वेष्टन टोड़े नही न में आ सकते हैं तो मतलब वो बिचार है उनका इलाज के से होगा दूसरी बात ही है जो अपने जेतुन का नमा काता है यह हाड में पिर काम करता है के सर हाड में हाड में हाड में हाड में ठीक ठीक अच्छा देखो पुटा हम एतियातन ऐसे लोगों को वेस्टर ट्वालेट बताते हैं क्योंकि अगर कमर या घुटनों के दर्द का मरीज है तो उकणूं बैठने में जो पंजों के बल बैठा जाता है उससे उसको राहत नहीं होती बलके और तकलीब बढ़ जाती है तो इसके लिए देखिए बहुत जैसे जिसके हालात है वैसे वो इंतिजाम कर लेता है और कुछ लोग तो कुर्सी को बीच में से काट के वेस्टर ट्वालेट बना लेते हैं हमने भी किया है इसा जबरत के तहट तो जैसे हालात होते है भगवान उन्ही हालात में जीना सिखा देता है एक तो यह आपकी बात का जवाब तो जल्दी फायदा हो जाए तो फिर बहुत अच्छा है और यह जो जैतुन का नमक है हाट के लिए अगर लेना हो आपको तो एक चुटकी जैतून का नमक और एक चुटकी खाने का सोडा दो गिलास पाने मिला के एक बार या दो बार ले सकते हैं खाने से पहले भी ले सकते हैं बाद में भी ले सकते हैं तो ये फिर हाट को बहुत फाइदा करता है सागल से हैं बबीत जी स्वागत है आपका? नमस्क्यां मैम जी बताये इस बहु की बाई टो मेरे चल रही है. वह बहु को मान्सिक रोग है तो उसकी दवाई टों पर्षय मैंसे मंगा रहे हैं तो क्या क्यते है अभी सभाराईय Selbst, वहां इन केर और grieving Plus आई है तो हम चाहते हमें बहुत बुल्कुल अच्टी हो जाए अभी कितना फायदा है बच्ची को हाँ पहले से तो फायदा है सर लेकिन हम चाहते ही हो जाय हमारे हर में प्रॉब्लम हो जाती है हम बहुत परसाफ है जरूर अच्छी हो जाएगी जरूर अच्छी हो जाएगी और दूसरा कॉस्चन दूसरा कॉस्चन हमारी एक नाता ने गया रजाल की उसको प्राइफाइड हो गया दी ठीक है और और कोई सवाद आप रोहिए नहीं है जैतुन के नमक से भी बहुत फायदा हुगा हमको बाबा सीर्टी हमको बहुत ज्यादा परिशान थे हम तो हमें बहुत ज्यादा पायदा हो गया इस समय सतर परसेंट फायदा हो गया है चीक चीक है, बहुत शुकरिया, अच्छा दिखीं ये जो बहू है, आप उसके लिए बहुत परेशान हैं, घर-घर की कहानिं कि डिप्रेशन हो जाता है, दिमांगी बीमारी हो जाती है, और कुछ घरेलू माहौल ऐसा होता है, हमें जिसको भी किसी के घर में ये डिप्रेशन हो जाए उस डिप्रेश आदमी की जैसे बहू है उसकी हर बात पर तारीफ किया करें ये एक बहुत अच्छा इलाज है लेकि फाइदा तो हो इस वह रहा है दीरे दीरे हो रहा है लेकिन ये तारीफ जो है न दवा से भी खाना बनाया एक मिसाल दे रहा हूं और उसमें नमक या मेर्चे जादा कर दी तो हमारा क्या है क्या बना दिया हडाओ ये खाना ये नहीं होना चाहिए उसको पी जाओ और उससे को बहुत अच्छा खाना बनाया है और अगर इसमें थोड़ा सा नमक और अच्छा कम डालते ना तो और अच्छा लगता ऐसे करते हैं तारीफ उसकी बुराई भी गिनवा दी और उसकी तारीफ भी कर दी मुझे अगर कहीं ऐसा होता है तो मैं कहता हूँ कि बहुत यह अच्छा खाना ला जवाब ऐसा खाना आज तक निखाया और फिर बाद में जब वो खुश हो जाता है तो कहता हूँ कि थोड़ा सा नमक कम होता तो बहुत अच्छा था है ऐसी हर चीज़ में यह तरीका है किसी का दिल जीतने का सब तारीफ किया करें यह दवाओं से भी अच्छी दवा है और यह जो दवाइं दे रहे हैं जिससे फा यह उनके पेट में जाना चाहिए कैसे जाएगा आप जाने पाउडर के रूप में खाएं या साबुत धनिये को उबाल के उसका पानी पिला दे और यह बहुत अच्छे एक राव मेटेरिल धनिया तो सब इस्तमाल ही करते हैं और अपने सब्जी सालन में भी ज्यादा डाल करें धनिया जिस घर में यह प्राबलम हो धनिये का इस्तमाल हूब होना चाहिए तो यह बहु का इलाज और क्या सावल था नाति ने 11 साल के टाइफाइड हो गया है हाँ टाइफाइड का साथ से 15 दिन इलाज होता है और वो करते रहें डॉक्टर का इलाज सबसे अच्छा ह इसमें और यह जो धनिया है ना धनिया आधा चमच धनिया और एक चुटकी नमक जैतुन दो गिलास पानी मिलाकर इसको रोज पिलाया करें एक बार बस तो यह बहुत रहात देता है जैसे आपको फाइदा हुआ ऐसी उसको फाइदा हुआ लेकिन वह इलाज छोड़े नही नमस्कार मैम तो मेरा सर बहुत दुखता है, बड़नेक पाती हूं, अब एक माल और है, एक मेरे घर में आदमी है, वो तीन महीं में तक गौन मोरिंगा खाए, तो उनके बाल उनके रहे, और फिर उनके बाल भड़ने लगे हैं, उनके लिए दवा बताईए और यहीं इसना सवाल रहे है। तो उनके दवा की क्या जरूरत है, अगर और भी अच्छे बाल चाहिए तो और काफी दिन तक भी खा सकते हैं, गौन मोरिंगा तो उनके बालों में खूब ग्रोथ होती है, तो फाइदा है तो अगर और फाइदा चाहिए तो और कुछ दिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं, दिखे अगर यह पेट की तकलीफ है, तो आप एक तो अरणडी का तेल समझते होंगे, गाओंवों में कहते हैं अरणडी का तेल और इंग्लिश में कहते हैं कैस्टाल आइल, कैस्टाल आइल, हर मैडिका स्टो पे मिलती है, सो दो सौ एम ल की सीसी ले ले, और एक चमस यह पीले फिका होता है जरा गाड़ा बहुत होता है और एक गरम गरम पानी या चाय पीले जिन में एक बार ये कर लिया करें और सॉफ सौट जीरा अजवाइन धन्या मेथी छह चीजें हूब बारीक पौडर बनाकर रखें और सो सो ग्राम लेके सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी छे चीज़ें हूब बारीक पॉडर बना ले, सो सो ग्राम लेके, मेथी का दाना और ये आदा चम्मच खाएं और ये एक चम्मच जो कैस्टॉल आइल मैंने बता है, उसके साथ ले और उसके आदा गर्टे बाद, एक चुटकी नमक जैतून, दो गिलास पानी में मिला कर पी लिया करें अपके पेट के लिए बहुत अच्छा नस्खा है ये जी, सर जो दुखता है हकीम साथ और देके सर किसी का भी दुखता हो, ये चक्कर आते हो ये इलाज करें, देखिए, ये हमारे जो सर की मरम मत समझ लिजए ये, सर्वाइकल होता है, अक्छली यहां नसे दब जाती हैं गर्दन में, तो वो नसे, ऐसे हम लेट के पढ़ते हैं अक्सर, तो लोट पढ़ता है यहां पर, और पिर हमारा सर दुखने लगता है, अगर आखें कमजोर हों, तो पढ़ने से दर्ध होता है दिमाग में, आखें कमजोर हों, तो आखों का इलाज करा हैं यह चश्मी बनवा हैं, और यह एक्सरसाइस किया करें रोजाना तीर मिनट आपको फायदा मुम्किन है, अगले कॉलर है राजविंदर जी, स्वागत है आपक नमस्कार मेडम, जी नमस्कार सर कहां से बात कर रहे हैं, मैं किछी से बोल रहा हूं मेडम, आपका सवाल, सवाल हकीम साब को पहले तो नमस्कार, स्वागत है आपका, जाहिल, हकीम साब, मैंने कौन सिया खाया था मेरे उपरों में दर्द था, दो महीं दो डबे खा चुका, तो दर्द तो बहुत कम हो गया था, लेकिन अभी भी तरह हलका अंदर की साइड में दर्द है, तो उसको मैं क्या और, कौन सिया और खाऊं, क्या करूं जी? ठीके, ठीके, और कोई सवाल आपका, राजित दर्द जी, फिलाल तो यही सवाल है जी, एक दर्द बिल्कुल जा नहीं रहा, थोड़ा-थोड़ा कंदों में भी दर्द है, ठीके, ठीके, अच्छे देखे, वेस्टन ट्वालेट इस्तमाल ले कर रहे हों, तो वो करें, नह यह एकसर साइज, टीन मिनिट रोजाने करें, एक साथ नहीं कर पाएँगे, लेकिन एक एक मिनिट करके, तीन मिनिट कर लिया करें, यह देखनेमें आपको मामूली लगेगी, लेकिन करें जरूर, मेरा कहना मान कर, और एक ही है, ऐसे, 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 और इजो गॉन्द सिया आप खाते हैं ये बस एक खुराक रोज खाया करें और एक चमच देशी घी असली मिल जाए तो उसमें मिलाके फिर खा लिया करें और खुराक कम कर दें लंबे अरसे तक खाते रही है बिल्कु जड़ से जब तक ना निकल जाए अब पांच परसेंट रह गया है और अगर आप उमर्दराज है तो पांच परसेंट रह जाए तब भी भगवान का शुकर करें कि उसने 45 परसेंट फाइदा दे दिया कभी कभी हम भगवान का शुकुर करने में कुछ चूक जाते हैं और कई काम जो अटक जाते हैं वो भगवान के शुकुर से भी पूरे हो जाते हैं दिल्ली से ही अगले कॉलर है ममता जी स्वागत है आपका हा जी मैं जी ममतागी मम्मी बोल भी हूँ जी रहे मेरी बेटी है मुझफ़नगर से आहिए अप तो उनकी सासू मा के है सारे सरी मेर जर्द जोड़ों में हाटों में पैरों में उमर कितनी है उमर उनकी 55 साल हमारा कोई नुस्खा निथिया आपने टिया ? हमारा कोई नंस्खा, हमारा कोई हमरा कोई मश्वर्वर अन तक मैं बेटी आई वी था मैंने बताया है गौन सिहा वाला नुस्खा दिजिये आपको कुछ फायदा हुआ मेरे किसी मश्वरे से कभी आपने यूज किया मेरा कोई निस्खा है आप दो आपारा ने मी ली दो कुछ नी वे में ने भी आखने है जैतून का सिर का मंगा नामी जब ठीकी ठीक है आप मंगा लीजे आपको तो पहचानने भी लगे होंगे हमारे लोग अच्छे देखिए हमारे साथ ऐसे ही जूरे रहे हमें ऐसी देवियों की जरूरत है जो खुद फाइदा उठाने पहले और फिर वो कुछी कुछ छोड़े नहीं चाहिए बेटी की सुस्राल हो चाहिए पड़ोसी हो उन सब को फाइदा पहुचा दे हैं हम यही चाहते हैं हम मुस्तकिल आप तो वह छह साथ महीने से देख रहे हैं लेकिन हम हम बहुत दस बीस साल से यही काम कर रहे हैं कि घर घर एक घरे ले नुस्का पहुच जाए जससे लोग को फाइदा हो जाए और यह सब परेशानियां अपने घर में ही जिसे आप کر लेتे हैं तो बहुत अच्छा कर रहे हैं आप ले लिजए नुस्का और मैं प्रात्ना भी करूंगा आप भी प्रात्ना करें कि बच्ची की सास को फाइदा हो जाए और ये आपका रिष्टा बहुत अच्छा है वरना जो सम्दने होती है उनमें तो बड़ी तकरार रहती है लेकिन अगर आप उनसे महबत करती है तब ही आप इंतजार कर रही है और नस्खा बेजेंगे तो संबंद और अच्छे होंगे और फाइदा अच्छा हो गया तो कुछ दूआ आपकी और आपकी सम्दन की मुझे भी इस से में जरूर रखना